नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Educational Gallery में। इस वीडियो हम बच्चे botany bsc part 2 जो degree part 2 का भी एग्जाम चल रहा है, उनका botany जिनका भी subsidiary है बच्चे, उनका previous year paper हम डिस्कस कर रहे हैं। वीडियो नंबर फर्स्ट में हम 45 क्वेश्चन तक 45 क्वेश्चन तक सॉल्व कर चुके हैं बच्चे, वहाँ तक आपको अच्छे से बता दिए हैं। यदि आप नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं। ये हमारा video no 2 है, ये video no 2 है बच्चे previous year question paper का 2020 में जो क्वेश्चन पूछा हुआ था उसका ये video no 2 है। यहाँ हम 46 से 90, 90 क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे, जिसमें से आपको 75 का जवाब देना होगा। ओके बच्चे, 75 नंबर का एग्जाम होगा आपका, जिसमें 25 नंबर का बाद में आपका प्रैक्टिकल होगा, तो 100 नंबर पड़ जाता है subsidiary का। ओके बच्चे, सभी क्वेश्चन का जवाब आप आसानी से दे पाइएगा यदि आप दोनों वीडियो देख लिए होंगे अच्छे से, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन बच्चे एज इट इज़ रिपीट हो जाते हैं। बार बार हम बोलते हैं अपने वीडियोज़ में, या आप किसी टीचर से भी पूछिएगा, प्रोफेसर से भी पूछिएगा, वो सब भी बताते हैं कि previous year का पेपर देख के जाना, क्योंकि इस बार बच्चे जो bsc part 1 और पार्ट थर्ड का एग्जाम हुआ है, previous year से मैक्सिमम क्वेश्चन रिपीट हुए थे। ओके बच्चे, 2020 से मैक्सिमम क्वेश्चन 2021 में रिपीट हुए थे। आप किसी अपने छोटे जो भी bsc part 1 में जो आपका दोस्त होगा, मित्र होगा, या पार्ट थर्ड वाले कोई आपका सीनियर होगा, उसे आप पूछ सकते हैं, या आप प्रोफेसर से भी पूछ सकते हैं बच्चे। इसलिए previous year का पेपर देखना बहुत ही ज़रूरी है। ओके, तो आज हम 46 से शुरू करते हैं बच्चे। यहीं पर आपको हम याद करवा देंगे, एक से दो बार वीडियोस देख लें, आपको पूरा बच्चे यहीं पे याद हो जाएगा। 95 क्वेश्चन आपका ऐसे ही सॉल्व हो जाएगा। 95% से क्वेश्चन आपका बस वीडियो देखने के बाद ही सॉल्व हो जाएगा बच्चे। जो कुछ और रहेगा तो रिवीजन का जो सीरीज हम चला रहे हैं उसको आप देख लें, वहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। ओके, आइए दोस्तों शुरू करते हैं। 46 नंबर है, देखिए, female gametophyte of angiosperm is represented by. Angiosperm के फीमेल गैमेटोफाइट को किससे रिप्रेजेंट करते हैं? तो एम्ब्रायोसैक। ओके, ये सब क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चे नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से। यदि आप नीट का तैयारी करते हैं तो वहाँ भी ये क्वेश्चन पूछा गया था कि फीमेल गैमेटोफाइट ऑफ एंजियोस्पर्म तो एम्ब्रायोसैक होता है, क्योंकि नीट का सिलेबस और ग्रेजुएशन का सिलेबस बच्चे लगभग एक ही है, सभी एनसीईआरटी से ही पूछते हैं। एलेवेंथ का एनसीईआरटी और ट्वेल्थ का एनसीईआरटी यदि आपका क्लियर है अच्छे से तो आपको किसी भी एग्जाम में दिक्कत नहीं होगा, लेकिन वो 100% कंठस्थ होना चाहिए बच्चे, एलेवेंथ ट्वेल्थ का एनसीईआरटी डीपली। 47 नंबर देखिए, entry of pollen tube through micropyle. Pollen tube का माइक्रोपाइल से एंट्री क्या कहलाता है? तो उसको हम कहते हैं पोरोगेमी। क्या कहते हैं बच्चे? पोरोगेमी। यहीं पे यदि बच्चे आप एनसीईआरटी पढ़े होंगे तो वहाँ पे कीमोट्रॉपिक मूवमेंट का भी पॉलन ट्यूब का मूवमेंट जो शो कर रहा है वो भी बताया गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 48 नंबर, एम्ब्रायोसैक अकर्स इन। एम्ब्रायोसैक कहाँ पाया जाता है? तो ओव्यूल के अंदर। एम्ब्रायोसैक कहाँ पाया जाता है बच्चे? ओव्यूल के अंदर एम्ब्रायोसैक मिलता है। 49 बहुत ही आसान क्वेश्चन है, सिनिगेमी। सिनिगेमी का मतलब क्या होता है? Fusion, fusion of male and female gamete, तो फ्यूजन ऑफ गैमेट्स। 49 का ए सही है बच्चे। एक से दो बार देख लिए वीडियोज को, मैक्सिमम क्वेश्चन आप इस बार जो एग्जाम आएंगे आप आसानी से सॉल्व कर पाइएगा।
मैक्सिमम रिपीट ही होगा, ध्यान रखिएगा आप। फिफ्टी नंबर है in active transport. Active transport के अंदर क्या होता है, देखिए ऑप्शन देखिए, एनर्जी रिक्वायर्ड है, बी है मेम्ब्रेन प्रोटीन are involve, C है प्रोटीन आर प्रेजेंट, डी है ऑल ऑफ these. तो सभी बच्चे जो एक्टिव ट्रांसपोर्ट होता है उसमें एनर्जी रिक्वायरमेंट होता है, क्योंकि वो लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन को सब्सटेंस को इधर से उधर करता है, ठीक है, ट्रांसपोर्ट करता है लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन, इसलिए एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। पैसिव ट्रांसपोर्ट के बारे में पढ़े होंगे कभी, वो क्या करता है, हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन जाता है, तो ये तो अपने आप हो सकता है, इसलिए वो वहाँ एनर्जी की आवश्यकता नहीं है। लेकिन यहाँ पर एनर्जी की आवश्यकता है और पंप्स और प्रोटीन, पंप्स भी, पंप्स की आवश्यकता होती है, सोडियम एटीपेज पंप पढ़े होंगे आप, और मेम्ब्रेन प्रोटीन भी इन्वॉल्व होता है। तो फिफ्टी का डी, डी आंसर कर लें। फिफ्टी वन देखिए, when a cell is placed in a solution whose osmotic concentration is equal to the cell shape, करा है किसी उस किसी सेल को हम इस उस प्रकार के ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन सॉल्यूशन में रखते हैं जो कि सेल का जो कंसंट्रेशन है वही सॉल्यूशन का भी कंसंट्रेशन है। मतलब कहने का मतलब आइसोटोनिक, क्या बचे, आइसोटोनिक, हाइपोटोनिक, हाइपरटोनिक कंसंट्रेशन के बारे में आप पढ़े होंगे। यहाँ पर रखा है आइसोटोनिक। आइसोटोनिक का मतलब हुआ कि जो सॉल्यूशन का कंसंट्रेशन है वही सेल का कंसंट्रेशन है, तो यहाँ मूवमेंट किधरों भी किधर भी, भी नेट मूवमेंट नहीं होगा बच्चे। तो नेट मूवमेंट ऑफ या no net movement of water कर, वाटर का नेट मूवमेंट नहीं होगा। हाइपरटोनिक या हाइपोटोनिक में होता है, एक में क्या होता है बच्चे, सेल स्वेल स्वेल कर जाता है, एक में सेल श्रिंक कर जाता है। सेल कब स्वेल करेगा, मतलब सेल के अंदर पानी कब आएगा, जब सेल के अंदर क्या होगा, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन होगा बच्चे। सेल के अंदर जब सेल का हाइपरटोनिक सॉल्यूशन होगा उसको रख देंगे हाइपोटोनिक में, तो सेल के अंदर पानी आ जाएगा। ओके बच्चे, लेकिन यहाँ आइसोटोनिक में रख देंगे तो पानी का जो नेट मूवमेंट होगा नहीं होगा, क्योंकि दोनों का कंसंट्रेशन इक्वल है। आसान क्वेश्चन है। Fifty two, in mass flow various substance move independently according to their, करें मास फ्लो में जो अधिकतर सब्सटेंस होते हैं, विभिन्न प्रकार के सब्सटेंस होते हैं, वो मूव करते हैं किसके इंडिपेंडेंट, तो कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के इंडिपेंडेंटली। ओके, बी ऑप्शन सही है। Fifty three, stomata when open lead to, ये स्टोमाटा यदि खुला हुआ तो क्या हो सकता है, ऑब्वियसली स्टोमाटा यदि खुला है तो गैसेस का एक्सचेंज होगा, एक्सचेंज ऑफ गैसेज होगा, वाटर का इवेपोरेशन भी होगा क्योंकि स्टोमाटा के थ्रू ही होता है, और carbon dioxide, uptake of carbon dioxide, ये तो गैसेज एक्सचेंज में ही आ गया बच्चे, तो all of these, D option सही है, आसान क्वेश्चन है। फिर है the site of glycolysis in a cell is, glycolysis का साइट कहाँ है, एलेवेंथ के एनसीईआरटी से क्वेश्चन है, रेस्पिरेशन से ग्लाइकोलाइसिस पढ़े होंगे आप, glucose, glucose six phosphate for fructose, fructose six phosphate. Glycolysis का रिएक्शन कहाँ होता है बच्चे, ग्लाइकोलाइसिस को E M P pathway, Embden Meyerhof Parnas pathway भी कहते हैं, ये होता है साइटोप्लाज्म में। और एक और ऑप्शन रहता है साइटोसोल, तो वो भी करेक्ट था। साइटोसोल मतलब क्या, सेल के अंदर जितना भी ऑर्गेनेल्स है उसको हटा दे, उसके बाद जो स्पेस बचता है उसको साइटोसोल कहते हैं।
ये डायरेक्ट साइटोप्लाज्म बोल सकते हैं। 55 है R Q of fatty substance is generally, R Q मतलब रेस्पिरेशन कोशिएंट, पढ़े होंगे बच्चे एनसीईआरटी में दिया हुआ है ट्राइपाल्मिटिन का। तो जो फैटी सब्सटेंस है उसका आर क्यू कितना होता है बच्चे, लेस देन वन। कितना होता है, लेस देन वन। ध्यान रखिए लेस देन वन। वन किसका होता है, वन होता है कार्बोहाइड्रेट का, लेकिन यहाँ पर फैटी सब्सटेंस का पूछा है तो डी ऑप्शन सही है। Next, the term enzyme was coined by, the term enzyme, enzyme शब्द कौन दिया था सबसे पहले तो कुहने। कौन दिया था बच्चे, कुहने। साइंटिस्ट के बारे में पूछता है, the term enzyme was coined by Kuhne. Please पूरा वीडियो देखिए बच्चे, अंत तक एक से दो बार देख लेंगे, आपको यहीं पर याद हो जाएगा और मैक्सिमम क्वेश्चन यहीं से रिपीट हो जाएगा बच्चे। जितना बढ़िया नंबर आएगा इस बार, जो भी आपके ग्रेजुएशन में जि-, जिनका जिस भी बच्चे का अच्छा नंबर आएगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड बच्चे को, टॉपर स्टूडेंट को प्राइज मनी दिए, दिए जाएंगे बच्चे। सभी ऑनर्स वाले को, सभी ऑनर्स वाले को उस वीडियो वो ऐसा नोटिस आया था, इसका डिस्क्रि-, वीडियो बच्चे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं हम, the term apo enzyme is applicable to, apo enzyme term किसके लिए एप्लीकेबल है तो protein part of conjugate enzyme, protein part of conjugate enzyme, conjugate enzyme के प्रोटीन पार्ट के लिए कोएंजाइम एपो एंजाइम शब्द एप्लीकेबल है। नेक्स्ट है lock and key theory of enzyme action was proposed by, lock and key hypothesis के बारे में पढ़े होंगे जब आप एंजाइम पढ़ते हैं, एलेवेंथ के एनसीईआरटी में है बच्चे ये चैप्टर, तो लॉक एंड की थ्योरी के बारे में किसने प्रपोज किया था तो फिशर। यदि आपको एलेवेंथ या ट्वेल्थ एनसीईआरटी नीट के लेवल का पढ़ना है बच्चे तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं। कुछ बच्चे हमें अभी मिले हैं, कुछ बच्चे और मिलेंगे तो हम लाइव ही पढ़ाएंगे या रिकॉर्डेड वीडियो भी आपको अपलोड करते रहेंगे यदि कुछ बच्चे कमेंट और करें तो। ओके, तो लॉक एंड की hypothesis was given by Fischer. Next देखते हैं, the enzyme involve in feedback inhibition are called, वह एंजाइम जो फीडबैक इनहिबिशन में इन्वॉल्व होता है उसको क्या कहते हैं, एलोस्टेरिक एंजाइम। डायरेक्ट क्वेश्चन है allosteric enzyme. 60 number, photosynthetic pigment are located in, photosynthetic pigment कहाँ लोकेटेड है तो ये तो सेल बायोलॉजी से भी क्वेश्चन है जहाँ आप क्लोरोप्लास्ट के बारे में पढ़ते हैं, और नहीं तो फोटोसिंथेसिस के से चैप्टर में तो है ही बच्चे। थाइलाकॉइड के बारे में पढ़े होंगे, थाइलाकॉइड में फोटोसिंथेटिक पिगमेंट प्रेजेंट होता है। 61, photosynthetic pigment absorb, photosynthetic pigment क्या एब्जॉर्ब करता है तो विजुअल रेडिएशन। कौन सा रेडिएशन बच्चे, विजुअल रेडिएशन ही एब्जॉर्ब करता है वो photosynthetic pigment. 62, photosynthesis is maximum in, photosynthesis maximum किस लाइट में होता है तो red light. Photosynthesis maximum in red light. Red drop experiment के बारे में पढ़े होंगे तो रेड लाइट में फोटोसिंथेसिस मैक्सिमम होता है। Glycolysis is also known as, ये हम ऊपर भी बताए थे कि ग्लाइकोलाइसिस को ई एम पी पाथवे भी बोलते हैं बच्चे, Embden Meyerhof Parnas pathway.
ये ऑप्शन सही है। 64, on oxidation of one molecule of glucose dash ATP is produce through aerobic respiration. Glucose के एक मॉलिक्यूल के ऑक्सीडेशन से कितना एटीपी मिलता है? आसान क्वेश्चन है, 38 एटीपी। क्लास 6 से पढ़ाया जाता है, यदि फोटोसिंथेसिस आप रेस्पिरेशन पढ़ें तो क्लास 6 से पढ़ाया जाता है बच्चे। एक मॉलिक्यूल ग्लूकोज के ऑक्सीडेशन से 38 एटीपी प्रोड्यूस होता है। 65, the process of cell respiration is carried out by. Cell में रेस्पिरेशन कहाँ से होता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया जो और सेल ऑर्गेनेल्स है वहाँ पर सेल के अंदर रेस्पिरेशन होता है। 66, an important product of the Krebs cycle. Krebs cycle का इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट क्या है तो बच्चे एटीपी। क्रेब्स साइकिल का इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट क्या है? ATP. 67 number, acetyl coenzyme forms a 6 carbon compound after combining with. Acetyl coenzyme एक 6 कार्बन कंपाउंड बनाता है, किसके साथ कंबाइन कर पे को? तो ऑक्सैलो एसिटिक एसिड। क्रेब्स साइकिल यदि आप पढ़ेंगे रेस्पिरेशन चैप्टर का है, आसान सा है, तो ऑक्सैलिक एसिड के साथ वो कंबाइन करके एसिटाइल कोएंजाइम एक 6 कार्बन कंपाउंड बनाता है। Alpha ketoglutarate dehydrogenase results in. Alpha ketoglutarate क्या बनाता है तो बच्चे ऑक्सीडेशन एंड डीकार्बोक्सिलेशन। ये क्या करवाता है तो ऑक्सीडेशन एंड डीकार्बोक्सिलेशन। ये ऑप्शन सही है 68 का। नेक्स्ट देखते हैं 69, oxidative phosphorylation usually refers to. Oxidative phosphorylation usually किसको रेफर करता है तो इसमें से किसी को नहीं। ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन किसी को रेफर नहीं करता बच्चे, none of these. D option सही है। अच्छे से देख ले, एक से दो बार बच्चे इसको रिपीट करके थोड़ा थोड़ा ध्यान में रख के वीडियो को रोक के आप पूरा वीडियो देखें। कहीं आपको लग रहा है कि हम समझ नहीं पा रहे तो आप लिख के देखें, लिख के देखें, चारों ऑप्शन लिखेंगे बच्चे, 10 क्वेश्चन को अगर लिख लिए तो आपको वो पूरे सेरेबेलम के अंदर घुस जाएगा, वो कभी आप नहीं भूल पाइएगा। ओके बच्चे, नेक्स्ट है proton accumulate on the. Proton accumulate कहाँ होता है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर? तो इंटर मेम्ब्रेन स्पेस के अंदर। कहाँ? इंटर मेम्ब्रेन स्पेस के अंदर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नीट में भी एक बार पूछा गया था। 71, gibberellin is extracted for. Gibberellin को कहाँ से एक्सट्रैक्ट किया जाता तो जिब्रेला फ्यूजिकोराई। जिब्रेला फ्यूजिकोराई से जिब्रेलिन को एक्सट्रैक्ट किया गया था। 72, cell elongation in internodal region takes place due to. Cell elongation internodal, internodal region में जो सेल का एलोंगेशन होता है किसके कारण होता है तो जिब्रेलिन के कारण। किसके कारण? जिब्रेलिन के कारण। 73, which plant hormone is a substance substitute for long photo period in flowering plant. कौन सा प्लांट हार्मोन है जो कि लॉन्ग फोटो पीरियड का सब्सटीट्यूट है तो है जिब्रेलिन। कौन है बच्चे? जिब्रेलिन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लॉन्ग फोटो पीरियड के लिए जिब्रेलिन दिया जाता है। ओके, उसका यही सब्सटीट्यूट है। D U M S C entrance exam, इस बार जो botany का M S C entrance exam हुआ था बच्चे, उसमें पूछा हुआ था 2021 के एग्जामिनेशन में, इंपॉर्टेंट है। हम साथ ही साथ सभी क्वेश्चन हम देखते रहते हैं बच्चे, सभी क्वेश्चन को हम अपने एक न एक बार कम से कम देख ही लेते हैं, क्योंकि सभी बच्चे हमसे जुड़े हुए हैं तो सभी के लिए हमको करना पड़ता है और हमें, हमें पसंद भी ये चीज़।
किसमें क्या चल रहा है, कहाँ का कौन सा एंट्रेंस एग्जाम होता है बच्चे, कहाँ क्या क्वेश्चन पूछा गया, सभी लगभग हमारे, हमारे मेमोरी में पहले से फीड है। तो हम साथ ही साथ जहाँ जहाँ हमको लगता है कि नहीं ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये कहीं देखे हुए हैं, तो वो हम आपको साथ ही साथ बता रहे हैं। ओके, उसको आप इंपॉर्टेंट कर लें और देखते रहें। यदि आप एमएससी एंट्रेंस एग्जाम का प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हम आपकी मदद करते रहेंगे। 74 है, bio assay use for auxin. Auxin के लिए बायो एसे क्या था? तो एवेना कर्वेचर टेस्ट। क्या था बच्चे? एवेना कर्वेचर टेस्ट के बारे में पढ़े होंगे, ऑक्सिन का बायो एसे टेस्ट है। 75 है, which of the following shows non polar movement. इसमें से कौन है जो नॉन पोलर मूवमेंट शो करता है? तो ऑक्सिन। ऑक्सिन जो हार्मोन है, प्लांट ग्रोथ हार्मोन पढ़े होंगे आप, वो नॉन पोलर मूवमेंट शो करता है। 76, the term auxin was coined by. Auxin शब्द किसने दिया था? तो एफ डब्ल्यू वेंट। सब एलेवेंथ के एनसीईआरटी से बच्चे, एलेवेंथ के एनसीईआरटी यदि आप अच्छे से पढ़ें कभी दिक्कत नहीं हो सकता है। एलेवेंथ ट्वेल्थ के एनसीईआरटी पढ़े हैं बच्चे तो ना ही आपको नीट में दिक्कत होगा। 95% क्वेश्चन नीट में एनसीईआरटी से ही आता है, सभी बच्चे जानते हैं। इधर उधर भटकना छोड़ दे बच्चे, मोटा मोटा किताब पढ़ना बंद कर दे, एनसीईआरटी को बार बार पढ़े, एनसीईआरटी को बार बार पढ़े बच्चे। जो भी क्वेश्चन आता है यहीं से आता है। 95% से ऊपर क्वेश्चन एनसीईआरटी से ही आता है। कुछ दो चार क्वेश्चन के लिए बच्चे माथापच्ची करते हैं और पढ़ भी नहीं पाते हैं। तो आपको एनसीईआरटी ही पढ़ना, यदि आप नीट का तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज़ आप एनसीईआरटी ही पढ़ें और ज़्यादा से ज़्यादा previous year question प्रैक्टिस करें, ज़्यादा से ज़्यादा previous year का क्वेश्चन करें, डिस्कस प्रैक्टिस करें बच्चे, आपका नीट का लेवल का बायोलॉजी कंप्लीट हो जाएगा। ग्रेजुएशन के लिए भी बच्चे एनसीईआरटी एकदम मोर देन सफिशिएंट जिसको बोलते हैं सो है। ग्रेजुएशन में हो या एमएससी एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं बच्चे, एलेवेंथ ट्वेल्थ का एनसीईआरटी आपको पढ़ लेना है इधर से उधर। मेरे साथ पढ़िएगा तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखें, हम पढ़ाएंगे आपको। 77 है, precursor of indole acetic acid is. Indole acetic acid का प्रिकर्सर कौन है? तो ट्रिप्टोफैन। सभी का प्रिकर्सर बच्चे आपको देख के आना चाहिए, हम आपको बताते हैं एक मिनट। इंडोल एसिटिक एसिड क्या होता है बच्चे? ऑक्सीजन को ही इंडोल एसिटिक एसिड भी बोलते हैं, उसका प्रिकर्सर कौन है? तो ट्रिप्टोफैन है। हाँ, इथाइलिन का पूछ लेता तो इथाइलिन का क्या है बच्चे? मिथ्योनिन। मिथ्योनिन जो है इथाइलिन का प्रिकर्सर है। ओके, साथ ही साथ हम बताते चलते हैं आपको। 78 है, which of the following auxin is widely used as selective weedicide. Weedicide मतलब वीड मतलब क्या? खरपतवार। खरपतवार को सिलेक्टिव वीडीसाइड मतलब सिलेक्टिव, कोई खास वीड को हमको, कोई खास खरपतवार को हमको मारना है बच्चे, उसके लिए हम कौन सा ऑक्सीजन यूज़ करते हैं? तो two four D. Two four D use करते बच्चे, ये सिलेक्टिव वीडीसाइड के रूप में काम करता है। Two four D selective weedicide के रूप में काम करता है, ध्यान रखें। ओके, नेक्स्ट देखते हैं हम। ऑक्सीजन का बहुत सारा काम है, जैसे रूट इनिशिएशन हो गया, फ्लावरिंग हो गया, एब्सिशन हो गया, पार्थेनोकार्पी किस में करता है? तो टोमेटो में पार्थेनोकार्पी करता है। टू फोर डी वीडीसाइड की तरह काम करता है और उसमें भी डायकोट वीड को ही मारता है। ये जाइलम डिफ्रेंसिएशन है, सेल डिवीजन है, पोटैटो डोरमेंसी है, और ऑक्सिन का बायो से तो देख लिए थे बच्चे, एवेना कर्वेचर टेस्ट है और रूट ग्रोथ इनिशिएशन दोनों है। नेक्स्ट देखते हैं 79, ऑक्सिन ट्रांसपोर्ट इज, ऑक्सिन का ट्रांसपोर्ट कैसा होता है तो polar, auxin transport is polar. 80 number, which of the following is not a function of auxin. देखिए ऊपर में हम ऑक्सिन का कई सारा फंक्शन देखे थे बच्चे, वही पूछ लिया क्वेश्चन यहाँ पर कि ऑक्सिन का कौन सा फंक्शन नहीं है। तो enhancing cell division, cell division के बारे में हमको ब-, ब-, बताए थे, कैलस फॉर्मेशन ऑक्सिन का काम है, मेंटेनिंग एपिकल डोमिनेंस ऑक्सिन का तो मेन काम यही है, तो एपिकल डोमिनेंस को प्रमोट करना, इसलिए तो चाय के बगान में उसके ऊपर को टिप को काट दिया जाता है कि टिप को जितना बार काटेंगे तो उतना वो ज़्यादा फैलेगा। लेकिन ये जो ऑप्शन है इंड्यूसिंग डोरमेंसी, डोरमेंसी इंड्यूस करना एब्सिसिन का काम है बच्चे, एब्सिसिक एसिड का, ऑक्सिन का नहीं। ओके, ये ठीक है, ये सही है। नेक्स्ट, पूरा वीडियो बच्चे अच्छे से देखें, मैक्सिमम क्वेश्चन यहीं से रिपीट होगा। किस बेसिस पे कह रहे हैं हम, ऐसे ही हवा में नहीं बोल रहे हैं, क्योंकि प्रीवियस 2021 में जो एग्जाम हुआ था पार्ट 1 का, मैक्सिमम क्वेश्चन बच्चे 2020 के एग्जाम से आया था, इसलिए बच्चे ही बताए थे और हम आपको बता रहे हैं। 81 देखिए, name of the flowering hormone produced in some plant as a result of low temperature treatment. Low temperature treatment के कारण कुछ हार्मोन जो प्रोड्यूस होता है उसको क्या कहते हैं, वर्मेलिन। वर्नेलाइजेशन के बारे में पढ़े होंगे एलेवेंथ के एनसीईआरटी में है। ट्वेल्थ है, the acceleration of ability of a flower by low temperature treatment, उसको क्या कहते हैं बच्चे, फर्नालाइजेशन नहीं, वर्नालाइजेशन। वही बच्चे जो ऊपर पढ़े भर्निल, ये भर्नालाइजेशन, भर्नालाइजेशन आप लिख लीजिए पूरा, भर्नालाइजेशन है। 83 है, photoperiodism was first characterised in, सबसे पहले फोटो पीरियडिज्म किसमें देखा गया था, तो टोबैको प्लांट में, ए सही है। 84, the member of primary producers within a specified area would be maximum in, करा प्राइमरी प्रोड्यूसर का संख्या मैक्सिमम कहाँ होगा, तो ग्रास लैंड इकोसिस्टम में, कहाँ, ग्रास लैंड इकोसिस्टम में। नेक्स्ट 85, exchange discharge of fertiliser into water bodies results in excessive, sorry, excessive discharge of fertiliser. यदि फर्टिलाइजर का बहुत ज़्यादा अत्यधिक मात्रा का उपयोग कर दिया जाए वाटर बॉडीज़ में, वो क्या करा सकता है, यूट्रोफिकेशन। यूट्रोफिकेशन मतलब लेक जो होगा वो ड्राई हो जाएगा, सूख जाएगा। 86, main impact of green house effect is, green house effect का मेन इम्पैक्ट क्या है बच्चे, तो वेजिटेशन क्या बढ़ सकता है, ग्रीन हाउस से वेजिटेशन नहीं बढ़ेगा, कम होगा, डिक्रीज इन वेजिटेशन हो सकता है। Main impact of green house effect decrease in vegetation, B option सही है, बी कर लें आप। 87, the term ecosystem was coined by, ecosystem term, ecosystem, ecology शब्द के बारे में पूछता है तो इकोसिस्टम टर्म शब्द, इकोसिस्टम टर्म जो है एजी टांसले के द्वारा गया था बच्चे, एजी टांसले। ओके, 88, the natural place of an organism और ए कम्युनिटी इज नोन एज, किसी ऑर्गेनिज्म का नेचुरल प्लेस क्या कहलाता है उसका? हैबिटेट। क्या कहता है बच्चे? हैबिटेट। सी सही है। 89, in an ecosystem the energy flow is always, ecosystem में एनर्जी फ्लो कैसा होता है? तो हमेशा यूनी डायरेक्शनल होता है। इन इकोसिस्टम में एनर्जी का फ्लो हमेशा यूनी डायरेक्शनल होता है बच्चे। जैसे देखिए आपको हम उदाहरण के से बताते हैं, सनलाइट से एनर्जी आता है, कहाँ पर प्लांट लेता है एनर्जी, फोटोसिंथेसिस करता है। ओके, यदि यूनी डायरेक्शन नहीं होता, ये तो uni directional flow of energy हुआ ना बच्चे, कि सनलाइट से एनर्जी आया, प्लांट लिया, प्लांट उस सनलाइट को यूज़ करके फोटोसिंथेसिस के थ्रू भोजन बनाया, ग्लूकोज बनाया, ग्लूकोज को कुछ एनिमल फीड करता है और कुछ जो है उसके मान लीजिए फल बना, फल बना तो फल का यूज ह्यूमन भी करते हैं। लेकिन क्या हम जो उस फल का यूज़ किए तो दोबारा हमसे क्या वही फल लेता है पेड़ पौधा? नहीं, तो बाय डायरेक्शनल नहीं है। या और इसको ऐसे समझ सकते हैं कि सूरज की रोशनी से, सनलाइट से तो पेड़ पौधा अपना भोजन बनाया, क्या पेड़ पौधा का कोई एनर्जी लेता है सनलाइट? नहीं बच्चे। तो यही है unidirectional flow of energy. Okay, अच्छे से समझे, ध्यान रखिए इसको हमेशा, इकोसिस्टम में एनर्जी का फ्लो हमेशा यूनिडायरेक्शनल है। 90 नंबर देखें, the upper part of an aquatic ecosystem contains, aquatic ecosystem का अपर पार्ट में क्या है बच्चे? प्लैंकटन। क्या है? प्लैंकटन। बी ऑप्शन सही है। ये लास्ट था बट नॉट द लिस्ट। तो ये कुछ क्वेश्चन रहा बच्चे bsc part 2 जो पिछले साल पूछा था 2020 में, उसका सारा क्वेश्चन हम video 1 video 2 आपको डिस्कस कर दिए हैं अच्छे से। प्लीज़ आपको कैसा लगा आप अपना ज़रूर प्रीशियस फीडबैक कमेंट सेक्शन में लिखें, अच्छा लगा बुरा लगा, आपका जो भी अनुभव रहा वीडियो देखने के बाद, कहीं कोई मिस्टेक्स हो गया हो तो बच्चे आप वो भी हमें बता सकते हैं। यदि आप नीट का या यूजी का या एमएससी एंट्रेंस एग्जाम का प्रिपरेशन करना चाहते हैं हमारे साथ तो वही आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। ओके बच्चे, ठीक है। देखिए बच्चे, जीत आपकी ये किताब है Shiv Khera जी की, बहुत ही अच्छी किताब है। आप अपने फ्यूचर को, फ्यूचर को सिक्योर कर सकते हैं ये किताब देख के कि मतलब फ्यूचर में हमें क्या-क्या करना चाहिए। कोई आदमी जन्म से ही, कोई आदमी जन्म से आप देखते होंगे कि ज़्यादा मेहनत भी नहीं करता है, फिर भी वो उतने ऊंचाइयों को कैसे छू पाता है, ज़्यादा मेहनती भी नहीं होता है। तो ये सब किताबें, इस किताब को पढ़ने से आपको पता चलेगा। जितने भी महान विभूति हुए हैं धरती पर बच्चे, चाहे एलन मस्क के बारे में जानते हैं या पहले भी हुए हैं, वो सब किसी न किसी की जीवनी पढ़ते थे और बुक्स ज़्यादा पढ़ते थे। अधिकतर उनके बारे में सुनिएगा कि वो बुक्स पढ़ते हैं, तो आपको भी बुक्स पढ़ने की आदत डालना चाहिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बच्चे इस किताब का लिंक है, आप वहाँ से परचेज करेंगे तो कुछ डिस्काउंट भी मिलेगा। ओके बच्चे, तो मेरे पास भी ये बुक्स है, अब हम भी मंगाए, अभी अच्छे से पढ़े हैं। तो जब से हम पढ़े हैं बच्चे एक प्रकार से भीतर से मोटिवेटेड फील कर रहे हैं, हमेशा मोटिवेशन में रहते हैं। तो आपको भी अगर मोटिवेशन चाहिए, इंटरनल मोटिवेशन चाहिए, चाहते हैं कि आपका फ्यूचर सिक्योर हो, तो ये किताब आपको पढ़ना चाहिए प्लीज़। चाहे तो आप बहुत सस्ती किताब बच्चे, इतना तो ऐसे ही आप खर्च कर देते होंगे इधर उधर, दो सौ ढाई सौ की किताब है, ले लें आप। ओके, और आप में से किसी बच्चे को यदि स्प्लेंडर बाइक है, गाड़ी आपका पास है, यदि बाइक स्प्लेंडर है तो उसका हेडलाइट को चाहिए, हेडलाइट का कवर जो है देखे होंगे किसी किसी बाइक में ये हेडलाइट, उस हेडलाइट को कवर करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए, ये बैक लाइट को प्रोटेक्ट करने के लिए और जो चार इंडिकेटर होता है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए ये उसका कवर है। ये भी मिनिमम क्वांटिटी प्राइस में आपको मिल जाएगा फ्लिपकार्ट पे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है बच्चे, वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं। ओके बच्चे, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखें आपको ये वीडियो कैसा लगा, हमसे कोई हेल्प चाहिए स्टडी मटेरियल रिलेटेड तो वो भी आप हमें कमेंट कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।